नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं S P nine news. S P nine news में आज आपको बताने वाले हैं कि रजिया सुल्ताना जो मंत्री पद से उन्होंने इस्तीफा दे दिया था, उन्होंने अपना वापस ले लिया है। यानी navjot singh sidhu के साथ जिन लोगों ने इस्तीफा दिया वो अब इस्तीफा को वापस लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इस रेस में सबसे ज़्यादा भी आगे रजिया सुल्ताना चल रही हैं, उन्होंने अपना इस्तीफा वापस ले लिया है। अब सवाल ये भी खड़े किए जा रहे हैं कि क्या इसके साथ साथ क्या navjot singh sidhu भी अपना इस्तीफा वापस ले लेंगे, क्या कैप्टन अमरिंदर अपना इस्तीफा वापस लेंगे, जो कभी भी पॉसिबल नहीं है। लेकिन ये एक सवाल बनकर रह जाएगा। लेकिन जहां तक navjot singh sidhu की बात है कि जब तक जब से उन्होंने पंजाब में कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है, कई बार ऐसे सवाल खड़े किए गए कि शायद अब navjot singh sidhu अपना इस्तीफा वापस ले लेंगे। उन्होंने ये भी नज़र आया कि भले वो इस्तीफा वापस नहीं लेंगे या कांग्रेस अध्यक्ष नहीं बनेंगे पंजाब में, लेकिन वो बाखूबी वैसे ही काम को निभाते हुए नजर आएंगे जैसे पहले कर रहे थे। लेकिन कुछ ऐसी घटनाएं हुई हैं जिससे साफ पता चल रहा है कि navjot singh sidhu शायद अब उस तरह से करते नजर नहीं, नहीं आ रहे हैं जिस तरह से पहले आ रहे थे। और उसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल एक ये है कि चरणजीत सिंह चन्नी के बेटे की शादी थी, उसके समारोह में navjot singh sidhu शामिल नहीं हुए, पहुंचे भी नहीं। इससे साफ पता चलता है कि चरणजीत सिंह चन्नी और navjot singh sidhu में जो नाराज़गियां थी वो वैसे का वैसे ही है, जो अटकलें लगाई जा रही थी वो वैसे का वैसे ही है, जो अंतरकला चल रहा था वैसे का वैसे ही है। तो इस बीच में आखिर इस मसले का रास्ता कैसे निकलेगा, वो सवाल अभी भी बना हुआ है। लेकिन इस बीच में आला कमान की अब जिम्मेदारी है कि आखिर navjot singh sidhu को लेकर क्या रुख रहता है, क्या navjot singh sidhu पे वो भरोसा फिर से किया जा सकता है जिसको लेकर एक बार धोखा हो चुका है। क्योंकि कहीं ना कहीं कैप्टन अमरिंदर का आज जो इस्तीफा हुआ है, उन्होंने सीएम पद से इस्तीफा दिया, उसमें सबसे बड़ा रोल और जो सबसे बड़ा जो इस पूरा रायता फैलाने का जो जड़ था वो navjot singh sidhu ही माने जा रहे थे। तो इस बीच में आखिर देखते हैं कि आखिर क्या navjot singh sidhu को इस्तीफा अपना वापस लेते हैं या नहीं, आई इसके लिए क्या आला कमान राजी होता है या नहीं। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news। नमस्कार।